मुरादाबाद से एक अजीवो गरी मामला प्रकास में आया है जिसमें कोरोना योद्धा सड़क पर रहने को मजबूर हो रहे हैं जो की कोरोना काल में 24 गंटे ड्यूटी कर अपनी सेवाओं को अंजाम दे रहे थे उनी एंब्लेंस चालकों ने स्वास विभाग पर लगा हैं कैं आरोप एन-ेम ट्रेनिंग के लिए कोरोना योधाउन से कमरा कराया गया खाली जो कोरोना योधा के खिताब से सम्मानित किये गए थे आज वही कुरोना योदा सड़कोवा एंबुलेंस में सोने को मजबूर हैं एंबुलेंस चालकों ने जिला प्रशासन से इंसाफ की गुहल लगाई इस प्रक्रण को लेकर मुख चिकित्सा अधिकारी MC गर्ग ने मीडिया से बात करते भें बताया कि एंबुलेंस के बारे में उनको कोई आवास देने का प्रावधान नहीं है किन्तु जो उपलब्ध विवस्ता होती है उसमें उनको परमिट कर दिया जाता है अलोट नहीं किया जाता अभी NMTC की जो ट्रेनिंग होने वाली है उसके लिए ANMC तयारी की जा रही है जो कोई भी बस्ता होगी वो देख लेंगे हमारे लिए रहने के लिए बिवस्ता नहीं है guraround समारास आप unig 128 में नाना दोना कर सकाएам क्या नाम है आपका यारे कमरे प्रोवाइड बश्टर देक ऑबमरे और तरफ सर अब जये आं मैं हम से कमरे हला लें हमारी बश्टाइब और आप देख सकते हैं अभी भी जो कि अब रात कर समय है और हमारे बिश्तर और हम सब बाहरी हैं इस लोगों जो है तुमारे वोड़ पे हैं जिसर किस की तरफ से कमरे दिये गए थे और और अब हमारे लिए कोई विवस्ता है नि सेर यह नाने का है न दोने का है न रहने का है ना से पचैते न चांदना है अडिमिस्टरेशन से की अधिकारी से शिकार तो हमारे लिए मतलब कोई संतोष्ट जिनक जो है हमें जबाब नहीं मिल पाया कि क्या मांग करेंगे प्रिशा से सर बस हम तो यह के हमें कमरे प्रोवाइड किये जाएं और ताकि हम बहतर सेवाद दे सकाएं तुरंत जी मेरा नाम आज जादबा अजी काउं सी हम ले इस्ट फ़ेश्ट गाड़ी है अब एक प्रकराण है क्या पूरा मामला है क्या समस्क्राइड पहले हमें कमरे प्रोवाइड की गए थे कोबिट ताइम में चीम उसर की एप्रूवल से दिये गए थे जबकि कोबिट खतम होग कि आप कुछ भी नहीं है तो कमरे चीन लिए गए हैं किन परिशानियों को सामने करना पर सर बाहर रोड पे सारी दिन और रात भी रोड पे रहना पड़ रहा है कितने साती हैं लगव 15 से 20 साती हैं सर यह मांग है कि हमें कमरे प्रोवाइड की जाएं वैसे ही मांग है प्रह सब्सक्राइब करने हैं हमें रेफर्म गाड़ियें चलती है तो यह दिक्कत तो है सर कि अबुलेंस करने पर आरूप है कि उनको जाए एक गून दिया गया तो तो भी टाइम पर इमर्जंसी सेवा जिए उनसे वापस लिए गया वो सड़क बस होने को देखिए आरोप शब अबुलेंस के बारे में कोई उनको आवाज देने का प्राविधान नहीं है किन्तो जो भी उपलब्द व्यवस्ता रहती है उसमें उनको परमिट कर दिया जाता है अलोड नहीं किया जाता है है ना तो अभी एनम टीसी में जो ट्रेनिंग होने वाली है उसकी विए से एनम की ट्रेनिंग के लिए तैयार की जा रही है और को जब भी ववस्ता होगी उनके लिए देख लेंगे अब वो लोग कह रहे हैं कि उनको जो है को भी टाइम के लिए स्पेशल डूटी इप लिए रख गया चौविस गंटे बो अब भी डूटी कर गया है और उनको बहार नि नियुजाब भारत